Hello everyone, मेरा नाम अदाद है और आज हम एक चोकलेट केक बनाएंगे Air Fryer Meek, जो की Kids Save है तो चली उसके इंग्रीडियेंट्स देखते हैं तो उसके इंग्रीडियेंट्स हैं मैदा पाउडर सुगर बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा कोपाउडर ओयल कर्ड मिल्क और वनिलाज चलीए अब हम अपना केक शुरू करेंगे सबसे पहले हम वन पाउड मैदा डालेंगे और उसके बाद हम ये वन बाउड पाउडर सुगर डालेंगे अब धम वन हाउड स्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे बाउडर स्पून बेकिंग अब पाउडर डालेंगे वन फोर्ट स्पून बेकिंग अबिकिंग स्टाड डालेंगे अब वन बेकल पूंपर को गोड पौडर अब हम इन सारे इंग्रीडिएंस को अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसमें और डालेंगे जो है वन स्मॉल बाउल अब हम इस वह ने आचछा फर भाल कर्यूडर्प्स । अब हम इन ग्रीडियंगे तक मीक्स करेंगे अब मैंने इसको मिक्स कर लिया है अब हम जैसे कि आप देख सकते हैं यह थोड़ा सर मोटा हो गया तो हम इसको पतला करने के हमें दूर चलियों का हम इसको थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताकि हमारा बैटर कुछ ज्यादा पतला ना हो जाए मैं अभी इतना ही डालूंगी अभी मैं मैं थोड़ा सा और दू दालना है अब हम इसको मिक्स करेंगे देखे अब हमारा बैटर ऐसा दिखना चाहेंगे अब हम इसकेंड़ रण चाहेंगे वन श्पून मनिला आशेंगे दालेंगे हम इतना बनिला आशेंगे रसकेंड़ और फिर हम इसे मिक्स करेंगे मैंने ये दिश प्रेड़ी किया जुसके उपर मैंने थोड़ा सा मैदा और ओयल लगाया है तो हम इसके अंदर अपना बैटर डाल देती है इसके अंदर हम इस बैटर को इसके अंदर डाल के थोड़ा से अपसे हिलानेंगे इस दिश को अब हम ये एर फ्रायर लेंगे और हम इसको वन सिक्स्टी डिग्री सेल्सियस और फिफ्टीन मिनिट्स तक सेट कर देंगे अब हम इसको अंदर अपना अपना केक डालेंगे और इसको बनने के लिए रख देंगे अब हम इसको फाइब मिनिट्स और रख देंगे अब देखते हैं कि फाइब मिनिट्स के बाद ये कैसा बनता है मैंने अपने केक को 30 मिनिट्स तक रख रहा है और ये कुछ ऐसा दिख रहा है तो आप भी इस रेसिपी को ट्राइ किये जे और हम इसे ठंडा उन्हें पने कालेंगे तो गाइस आप भी इस रेसिपी को एंजोई कीजे और ये को एंजोई कीजे